नौ हत्यारा है आपके बेटे का, वो लोग अर्जी लगा रहे हैं बेल लेने के लिए, क्या आप उन परिवारों को माफ़ करेंगे आप?
नहीं बेटा, हमर बेटाके जीवन लेलकै, बहुत रहीमसँ मारलकै।
जैसे देखिए, जिस तरह से आपके ये पति हैं, तो आरती के माँ के भी पति जेल में है, भाई भी जेल में है, एक इस तरह से पूरा परिवार उजड़ जाएगा।
हमें कहै छियै ओकरा फाँसीके सजा दै लए।
सबको। कोई अमीर आदमी नहीं है, अमीर आदमी होता ना तो गला में सोना का चेन होता, इनके हाथ में वो खड़ी होता।
हँ एकटा पढ़ल छै।
ये गरीब है, किसान आदमी है और ये किसान की पत्नी है, और किसान को इस देश में बदनाम किया जा रहा है। इस बदनामी को दूर करने के लिए यहाँ पे पहुंचा हुआ हूं, ताकि वो निर्लज्ज पत्रकारों को दिखे और सच्चाई दिखाए यहाँ पर आकर कि किस स्थिति में ये लोग रहते हैं और किस स्थिति में अपने छोटे बेटे को पाले हैं, पढ़ाए हैं और किस तरह से उसकी हत्या कर दी गई। क्या ये माँ को न्याय नहीं मिलना चाहिए? क्या इस पिता को न्याय नहीं मिलना चाहिए? जिस पिता ने अपनी आंखों से देखा मरते हुए अपने बेटे को, छोटू को पेशाब पिलाया गया, लेकिन वो निर्लज्ज पत्रकार, तुच्छ पत्रकार यहां आके इसको बदनाम कर रहे हैं। शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जो इनके परिवार को मजाक उड़ाते हैं। छोटू की हत्या हो गया, जायज कैसे जायज हो गया? हत्या कहीं से जायज नहीं है। छोटू शौक से नहीं गया, उसे बुलाया गया तब गया।
तऽ सुतै नहि छै।
जब आत आते हैं तब हमेशा रोते हैं। जब उस बात को आ जाते हैं कि से मैं अपनी आँखों के सामने देखा हूँ हत्या किया है तो हमेशा दिल रोने लगता है। हमेशा हम लोग चाहते हैं कि खाना खाने का मन नहीं करता है हम लोग को।
छोटू तो प्यार किया, अगर रेप करता होता तो हत्या कर दो जायज है, फांसी दे दो जायज है, लेकिन कोई लड़का लड़की से मिलने के लिए गया तो लड़का नाजायज कैसे हो गया? बहुत आशिकों की जान जा रही है। लोग कहते हैं कि आशिकों को गोली मार दो। क्या आपने अपने बेटे को देखा? क्या आपने बेटी को देखा कि आपके पीठ पीछे बेटा क्या कर रहा है, बेटी क्या कर रही है? हत्या हल नहीं है। जी हाँ, इस वक्त आप छोटू की मम्मी को देख सकते हैं, जिन्होंने जतन से अपने बेटे को पाला और आज इस दुनिया में नहीं है। और यह माँ और पूरा परिवार लड़ाई लड़ रहा है छोटू के लिए और न्याय मांग रहा है। ये माँ कह रही है, हमारे बेटे से क्या गलती हो गई, हमारे बेटे तो सिर्फ प्यार किया था, प्यार का इतना बड़ा इनाम दिया जाता है। और माँ का बेबसी मैं क्या बताऊं। अब इन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं हम कि अब आपके घर में जो लड़की आपके दुश्मन का बेटी है, आपके घर की बहू बन गई है, डर भी लगता है?
नहि।
हाँ
बहू बनेलियै तब बनलै ने।
हाँ। अच्छा, दबाव था क्या आपके द्वारा कि शादी कर लीजिए मेरे बेटे से?
नहीं।
खुशी से किए शादी वो?
हाँ।
हम्म।
हाँ।
अच्छा चाची, ये बताइए, आपको उम्मीद है कि आरती अंत तक साथ देगी?
हाँ।
हाँ,
हाँ साथ देतै।
अच्छा, ये मुझे जानना आपसे है, पूरे देश में आपके बेटे को बदनाम किया जा रहा है, छोटू को तरह तरह के कमेंट किया जाता है कि छोटू गलत है, नहीं जाना चाहिए था, छोटू जो किया उसके साथ सही हुआ है।
देखिए, मेरा कहना है जो गलत नहीं किया है, प्यार कोई किया है तो गलत नहीं किया है।
हम्म।
प्यार जो है किसी का भय नहीं मानता है, वो नहीं देखता है दिन है या रात है, वो कभी भी जा सकता है।
हम्म। हम्म।
फोन होने बात होने के बाद वो कभी भी जा सकता है। जो कोई कहते हैं रात के क्यों गया, क्या दिन को क्यों गया, ऐसा सवाल किसी को नहीं करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
प्यार नहीं मानता, प्यार अंधा होता है।
प्यार अंधा होता है, बात सही कहा आपने। और चाची से हम ये जानना चाहेंगे, जब सुनते हैं अपने बेटे के बारे में जब दुनिया में नहीं रहा तो कैसा लगता है आपको?
दुनिया अन्हार छै हमर।
बदनाम कर रहा है आप लोग ना सबको।
दुनिया अन्हार।
बिल्कुल ये रोते रहता है, कभी खुश नहीं रहता, खाना भी नहीं खाते। देखते हैं पूरा पूरा हिस्ट हिस्ट पुष्ट है ये चेहरा देखिए कैसा हो गया इनका।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब से इसका बेटा मतलब डेट किया है तब से इसका चेहरा बिल्कुल ख़राब हो गया, बेहोश रहता है हमेशा, दवाई खिलाते रहते हैं फिर भी जो खाना भी नहीं खाते हैं ये।
हम्म। हम्म। हम्म।
पूरा मतलब दोहरा हार का था ये
या परिवार धीरे धीरे उस दर्द से बाहर निकल रहा है, क्योंकि जो घटना होना था वो हो गया।
जी।
जिंदगी का नाम है आगे बढ़ते रहना, या परिवार आगे बढ़ रहा है। लेकिन
थोड़ा सा हम लोग का टेंशन दूर हुआ था, लेकिन फिर मीडिया हम लोग को जो है ना बिल्कुल दिमाग को नर्वस कर दिया है।
क्योंकि यहाँ पर मीडिया का रोल नहीं है, यहाँ पर वकीलों का रोल है, कोर्ट का रोल है। कोर्ट ही इनको न्याय देगी, ना कि मीडिया न्याय देगी। हम लगातार इस परिवार की चीज़ों को दिखाता हूँ, आखिर इस परिवार की क्या गलती, उमेश यादव के परिवार की क्या गलती। इनका, इन्होंने अपना बेटा खोया, अपना संसार खोया, इन्होंने अपने बेटे को जतन से पाला, नौ माह अपने कोख में रखा। और सोचिए इस माँ पे क्या बीत रहा होगा जब सवाल लोग करता है कि इस माँ का बेटा को हत्या कर दिया गया, सही हुआ। ये हत्या करना कब से सही हो गया? छोटू तो किसी के साथ रेप तो नहीं किया, छोटू तो प्यार किया। अगर रेप करता होता तो हत्या कर दो जायज है, फांसी दे दो जायज है, लेकिन कोई लड़का लड़की से मिलने के लिए गया तो लड़का नाजायज कैसे हो गया? लड़की के बुलाने पर लड़का जाता है, ना कि लड़का अपने मन से जाता है। अगर दोषी है तो दोनों दोषी है, दोनों को सजा मिलनी चाहिए, ना कि एक को सजा मिलनी चाहिए। लेकिन न्याय ये नहीं कहता है, कानून ये नहीं कहता है कि हत्या कर दो। हत्या कहीं से जायज नहीं है। जो लोग कमेंट करते हैं कि छोटू के साथ सही हुआ, कैसे सही हुआ? आज के तारीख में बहुत आशिकों की जान जा रही है। लोग कहते हैं कि आशिकों को गोली मार दो। क्या आपने अपने बेटे को देखा? क्या आपने बेटी को देखा कि आपके पीठ पीछे बेटा क्या कर रहा है, बेटी क्या कर रही है? हत्या हल नहीं है। हल क्या है? इनका बेटा छोटू, आरती एक ही जात का, मैं बार बार कहता हूं दोनों एक ही जात का। अगर रात में छोटू गया आरती के घर पे, अगर पकड़ भी लिया गया होगा तो शादी कर लिया, करवा दिया जाता।
उमेश यादव, इनका परिवार से पुराना रिश्ता है। ये जो बाबा देख रहे हैं ना, देखिए पोस्टर देखिए, ये सत्संगी हैं।
वो भी सत्संग में आए थे जी, सत्संग जो किए थे हम, वो भी सत्संग में आए थे।
ये, हाँ, ये पोस्टर लगा हुआ है।
तीन, तीन रोज सत्संग कराए थे, तीन रोज सत्संग कराए थे, वो भी था।
आरती के तीन रोज सत्संग चला था, आरती के पिता भी यहां पर आए थे। सत्संगी हैं, ईश्वर को मानते हैं, अच्छे अच्छे प्रवचन सुनते हैं। तो उस दिन प्रवचन कहाँ चला गया?
देखिए, अगर जरा सा भी सत्संग का गुण उनके ऊपर रहता, देखता कि गीता में कि कृष्ण क्या किया है, उस बात को अगर याद कर लेता तो ऐसा हत्या वो नहीं करता। लेकिन सत्संग वो नहीं कर रहा था, वो पैसा कमाने का तो अथी कर रहा था।
सोच सकते हैं, ये है स्थिति। मैं इस माँ को इसलिए दिखा रहा हूँ कि रहरिया गांव को बदनाम किया जा रहा है, उमेश यादव के परिवार को बदनाम किया जा रहा है, इस माँ को बदनाम किया जा रहा है कि एक ऐसी माँ है कि आरती को अपने घर की बहू बना ली। इनके घर में आरती के साथ क्या-क्या हो रहा होगा, अरे क्या-क्या हो रहा होगा। एक लड़की इनके घर में रह रही है, क्या होगा? कुछ करते भी हैं, मारते पीटते भी आरती को हैं आप, हाँ सोच लीजिए।
जी नहीं,
जेहने छोटू बेटा रहै ओहने ओकरा बेटा नहि तऽ राखने छियै।
हम्म हम्म ये है सास। आज के तारीख में ये माँ सास बन गई है आरती के।
ये मौसी है छोटू।
ये मौसी है। छोटू कैसा लड़का है था?
बढ़िआँ लड़का रहै ओहन तऽ एने दूटा छै नहि छै।
हम्म याद आता बेटा?
समाजसँ पुछबै ने जे समाजसँ पुछतै जे केहन छै समाज।
हाँ चाची, बेटा याद आता है?
हँ। की कहै छौ बेटा बेटाके याद नहि एतै तऽ। बेटाके टेंशनसँ तऽ रातिके सुतै नहि छियै बेटा।
हमेशा हम लोग जब आत आते हैं तब हमेशा रोते हैं। जब उस बात को आ जाते हैं कि से मैं अपनी आंखों के सामने देखा हूँ हत्या किया है, तो हमेशा दिल रोने लगता है। हमेशा हम लोग चाहते हैं कि से खाना खाने का मन नहीं करता है हम लोग को।
सोच
कहियै नहि रे बाबू किया ले कहै माँ खाइ छी। चौकी तरमे के राखि दियै ने ओ स्मारक हमरा दए कऽ गेलैए बेटा। बी ए पार्ट वनमे पढ़ल रहै हमर बेटा।
सोच लीजिए। मैं इस तस्वीर को इसलिए दिखा रहा हूँ कि आप इनकी आंसुओं से समझिए, इन्होंने अपना बेटा खोया, सोचिए क्या बीतता है। मैं इस वीडियो को इसलिए दिखा रहा हूँ कि और जनता तक पहुँचे ये बात। प्यार करना गलत नहीं है, राजी खुशी से अगर प्यार किया जा रहा है वो गलत नहीं है। गलत तब होता है जब लड़का किसी लड़की के साथ ज़बरदस्ती करता है, रेप करता है, बलात्कार करता है, वो गलत है। ये गलत कैसे हो सकता है? पारिवारिक रिश्ता, इसके परिवार का रिश्ता, आरती के परिवार का रिश्ता काफ़ी पुराना रिश्ता, उस संदर्भ में इनकी बेटे की हत्या हुई है। और दृश्य देख लीजिए आप, क्या इस परिवार का ऐसा प्रस्तुत किया जा रहा है मीडिया के माध्यम से, कुछ निर्लज्ज पत्रकारों के द्वारा उनकी आंखों में थोड़ी सी भी निर्लज्जता नहीं बची।
निर्लज्ज पत्रकारों को देखना चाहिए, इनकी समस्या दिखानी चाहिए कि किस तरह से ये गरीबी में रहते हैं, ये किसान परिवार हैं और अपना घर चला रहे हैं। इनको तीन बेटा, एक बेटा नहीं रहा, दो बेटी अब इनके हैं। और सोचिए, हिम्मत करके मनु यादव से शादी करवाए हैं, ये अपने मंझले बेटे से शादी करवाए, क्या इनके दिल पे बीत रहा होगा। ये शौक से शादी नहीं करवाए हैं, मजबूरी में शादी करवाए हैं सब।
बेटा कखनो नहि बढ़िआँ रहै रहियै ने तऽ कहियै मरि तरि जेबै ने तऽ के ओकरा देखतै।
हम्म हम्म
ओहि खातिर मझिला सबमे कए देलियै।
हम्म
हम लोग ये सोच के कर दिए ये हमेशा बीमार रहता है, इसलिए कि सोचे कि कब हम इसका शादी करा देंगे कि टेंशन फ्री होगा, कब क्या होगा नहीं होगा कहना कठिन है।
हाँ
हम लोग बहुत दुखी में हैं। हम भी बहुत चीनी हमको बढ़ गया है, शुगर हमको बहुत बढ़ गया है, कब क्या होगा इसी सोच करके हम शादी करवाए हैं।
हम्म।
बहुत टेंशन था हमारे घर में।
लेकिन इस दर्द को, इस वेदना को कोई नहीं समझ सकता है। लोगों को लगता है कि उमेश यादव जो ये किए हैं अच्छा नहीं किए हैं। लोग कहते हैं ये पहले से प्लान बना था शादी करवाने का।
जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं था प्लान, कोई प्लान ही नहीं था।
हम्म।
पच्चीस तारीख चौबीस को मन्नू आए, पच्चीस को हम जो है ना हम सोचे कि बहुत बात निकल रहा है, मन्नू आए हैं फिर कोई बा, बात लोग बोलेंगे। हम समाज को बुलाए, तो समाज बोला कि से देखिए आज समय भी ठीक है, अभी तुरंत कर दीजिए। सबका मन से शादी किए हैं।
अच्छा चाची, आपसे ये जानना चाहते हैं, नौ हत्यारा है आपके बेटे का, वो लोग अर्जी लगा रहे हैं बेल लेने के लिए, क्या आप उन परिवारों को माफ़ करेंगे आप?
नहि बेटा हमर बेटाके जीवन लेलकै बहुत रहीमसँ मारलकै।
जैसे देखिए, जिस तरह से आपके ये पति हैं, तो आरती के माँ के भी पति जेल में है, भाई भी जेल में है, एक इस तरह से पूरा परिवार उजड़ जाएगा।
हमे कहै छियै ओकरा फाँसीके सजा दै लए।
सबको, किसी को माफ़ी नहीं चाह, देना चाहते आप?
हँ नहि माफी नहि देबै हमर बेटाके मारि।
अरे हम अपने बेटा को कितना कठिन से एक बचपन से पोसे पाले और पढ़ाई लिखाए, बाईस साल का उम्र किए, बीए पार्ट में पढ़ रहा था।
हम्म
हम गरीब आदमी किस परिस्थिति से उनको पढ़ाई लिखाए है वो तो हम ही जानते हैं ना।
हम्म
अब उस बेटा को हत्या कर दिया तो क्या उनको हम माफ़ कर देंगे?
दुईटा बेटा छै ई दुनू बेटा हमर नहि छै पढ़ल।
हम्म।
ओकरा मझिला कहलकै हम एकरा शौकसँ पढ़ेबै।
छोटू को मंझला भाई छोटा भाई को पढ़ा रहा था,
हँ मझिले पढ़ेलकै वएह पढ़ेलकै।
जी
वही पढ़ाया है।
हँ वएह पढ़ेलकै।
आपका बेटा बाहर में काम करता, कमाने गया है,
हाँ
हँ गुजरात
वही पैसा भेजता था।
जी जी।
हँ।
क्योंकि एक गरीब परिवार है, किसान है, आपको पता है किस किसान का आय क्या होता है।
नहि दुनूके नहि पढ़ेलियै नहि दुनू बेटीके पढ़ेलियै नहि दुनू बेटा हमर पढ़लकै।
अच्छा अच्छा, छोटू को पढ़ाए सिर्फ आप।
खाली उएह कहलकै हमे छोटूके पढ़ेबै।
देखिए ये है गरीबी, ये ये हालात हैं इनके घर के, ये हालात हैं।
जेना भेटतै तेना कऽ छोटूके पढ़ेबै कहतै ने जे परिवारमे एकटा पढ़ल छै।
ये कोई अमीर आदमी नहीं है। अमीर आदमी होता ना तो गला में सोना का चेन होता, इनके हाथ में वो खड़ी होता। ये गरीब है, किसान आदमी है और ये किसान की पत्नी है। और किसान को इस देश में बदनाम किया जा रहा है। इस बदनामी को दूर करने के लिए यहाँ पे पहुंचा हुआ हूं ताकि वो निर्लज्ज पत्रकारों को दिखे और सच्चाई दिखाए यहाँ पर आकर कि किस स्थिति में ये लोग रहते हैं और किस स्थिति में अपने छोटे बेटे को पाले हैं, पढ़ाए हैं और किस तरह से उसकी हत्या कर दी गई। क्या ये माँ को न्याय नहीं मिलना चाहिए? क्या इस पिता को न्याय नहीं मिलना चाहिए? जिस पिता ने अपनी आंखों से देखा मरते हुए अपने बेटे को, जब ये घर पे उसे पहुंचा था आरती घर पे, तो छोटू चिल्ला रहा था, पानी पानी दो, पानी दो, लेकिन कोई भी पानी नहीं दिया।
पानी के बदले में उनको पेशाब करके पिलाया था।
सोचिए, छोटू को पैसा पिलाया गया, लेकिन वो निर्लज्ज पत्रकार, तुच्छ पत्रकार यहां आके इसको बदनाम कर रहे हैं। शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जो इनके परिवार को मजाक उड़ाते हैं। छोटू की हत्या हो गया, जायज कैसे जायज हो गया? हत्या कहीं से जायज नहीं है। छोटू शौक से नहीं गया, उसे बुलाया गया तब गया। किसी भी लड़का को हत्या कर दो, यह जायज नहीं है। मैं घोर विरोध करता हूं। प्रेम करना अपराध नहीं है। अगर अपराध है तो सबसे पहले कृष्ण भगवान को सूली पे चढ़ाओ। उसने भी प्यार किया राधा से, मीरा से।
अरे इस इस राज में देखिए तेजस्वी वो भी प्यार करके शादी किया।
मौजूदा एग्जाम्पल तेजस्वी यादव ने भी लव मैरिज शादी किया। आ सामने एग्जाम्पल है ना, कहाँ हुआ कलह हो रहा है, कहाँ क्लेश हो रहा है? तेजस्वी यादव पे सवाल क्यों नहीं उठ रहा? और ऊपर से तेजस्वी ने तो अदर कास्ट नहीं, अलग धर्म में शादी किया शांति से। यहां तो सेम कास्ट सेम जात, और यहां बड़ी बात की सत्संगी दोनों फ्रेंड, दोनों दोस्त। भैया ये गरीब हैं, गरीब को मदद कीजिए, सपोर्ट कीजिए। इनके पास उतना पैसा नहीं है केस लड़ने के लिए। आप लोग आते हैं, लाखों रुपए कमा के जाते हैं यहाँ से। एक रुपया दिए इस परिवार को कि लीजिए छोटू के पिताजी, मेरे तरफ से ये डोनेशन है आपको, अपना रखिए, केस को मजबूत कीजिए। कभी आप लोगों ने केस में चर्चा किया कि छोटू का केस का क्या हुआ? कभी कभी आपने इस पिता को फोन किया? कभी आपने वीडियो बनाया? कभी आपने थानेदार से पूछा जब केस चल रहा था? नहीं। कौन जा रहा है जेल, किसको होगा बेल, कब होगा खेल? बंद कीजिए अपना ये खेल। इस दुखियारी माँ, इस पिता का दर्द को दिखाइए, इसको न्याय चाहिए। आरती का परिवार कहीं से सही नहीं है। जो आरती के परिवार को सपोर्ट कर रहे हैं कृपया छोड़ दीजिए। अपराधी कहीं से वो लायक नहीं है। अपराध किए हैं, उनकी सजा है जेल और उम्र कैद और बस। अगर इस परिवार को न्याय नहीं मिलेगा ना तो बहुत अन्याय होगा इन लोग के साथ।
तो न्याय नहीं मिलेंगे हम लोग मर जाएंगे सोच में।
चूँकि
हम लोग पहले से पेशेंट हैं, हम लोग शुगर बढ़ा हुआ है, ये भी इसको भी प्रेशर है। न्याय मिलेंगे तो हम लोग मर जाएंगे हम लोग।
बस तस्वीर सामने है, शेयर कीजिए, जुड़े रहिए, अपडेट मिलता रहेगा। धन्यवाद।
राजनंदिनी ज्वेलर्स, जहां है हॉलमार्क ज्वेलरी, सोने और चांदी के गहने। आपके लिए हम लाए हैं ट्रेडिशनल ज्वेलरी के साथ साथ आधुनिक डिजाइन के बेहतरीन आभूषण। बीआईएस द्वारा प्रमाणित हॉलमार्क गहने होलसेल रेट में खुदरा खरीदें। Rajnandini jewellers, Johari complex, Bakarganj, Axis bank ATM के सामने, पटना।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।